सेक्शन टू जो पेपर का आपका रहा था उसको जरा समझते हैं। यहाँ पर एग्जैक्टली लास्ट ईयर जैसा बच्चों पैटर्न रहा था आपका। सेक्शन टू जो था यहाँ पर मल्टीपल करेक्ट चॉइस क्वेश्चंस थे। इसके अंदर भी मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर टोटल जो है आपने देखा तीन क्वेश्चंस थे। कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर जो थे थोड़े से क्रिएटिव, थोड़े से ट्रिकी थे, कुछ क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड भी पूछे गए। आइए देखते हैं कैसे करना है यहाँ पर। अच्छा, इस सेक्शन में अपने को ये जरूर बच्चों ध्यान रखना है कि माइनस टू नेगेटिव मार्किंग होती है अगर गलत हो जाता है तो। तो अगर आपको लग रहा है कि मुझे कुछ ऑप्शंस निकल गए हैं वो सही हैं तो उतने ही मार्क कर दो। ज़बरदस्ती के लिए ऐसा नहीं करना कि सर ए बी और ए और बी ऑप्शन निकल गए थे पर ये तो मल्टीपल चॉइस है तो मैंने चारों मार दिए, तो उसमें ज़्यादा नुकसान हो जाता है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। इसके अंदर पहला क्वेश्चन, ठीक है, ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा यहाँ पर बात करते हैं कि किससे रिलेटेड पूछा गया है, ठीक है। यहाँ पर जो है फोर्स दे रखा है आपको and potential, Bohr's quantization rule बता रखा है। लगता है ऐसा है कि सर कुछ कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन होगा, पर ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं था। पहले मैं आपको इसकी जो है आंसर की बता देता हूँ कि बच्चों क्या इसका करेक्ट आंसर है। So the correct answer for this is option A, option B and option C. तीनों आंसर जो थे ए, बी एंड सी यहाँ पर करेक्ट थे। आइए देखते हैं इसमें कैसे मैनिपुलेशन को अपने को आगे लेकर बढ़ना है, ठीक है। सबसे पहले बोला है पार्टिकल का मास m है, moving in a circular orbit under the influence of the central force, ठीक है। तो सेंट्रल फोर्स है टुवर्ड्स द सेंटर, हमें मालूम है m v square by r is equals to k r हो जाएगा। यहाँ पर m v square by r ही आपका जो है सेंट्रल फोर्स होता है, और अगर आप उसे के आर के इक्वेट कर देते हैं तो पहली इक्वेशन यहाँ पर मैं बना के लिख लेता हूँ, sir m v square is equals to k r square. यहाँ पर ये बात समझ में आ गई है। आगे देखते हैं, पोटेंशियल जो है के आर स्क्वायर बाय टू बोल रखा है, ठीक है। अगर आप इसे डिफ्रेंशिएट करते हैं minus del v by del r तो आपका यही सेंट्रल फोर्स निकल के आता है यहाँ पर, where k is a positive force constant and r is the radial distance from the origin, ठीक है। According to Bohr's quantization rule the angular momentum of the particle is given as, तो अपने को पता है एल की वैल्यू जो है एन एच ऐसे दे रखी है, एंड इसी को जो है बच्चों एम वी आर भी अपन लिखते हैं यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, आपसे पूछा गया है that n is a positive integer, if v and e are the speeds and total energy of the particle respectively, then which of the following expression is are correct. इनमें से सही कौन सा है आपसे पूछा गया। चलिए देखते हैं। सबसे पहले आर स्क्वायर का रिजल्ट निकालना है, तो आर स्क्वायर का रिजल्ट मैं यहां से बोल सकता हूं, बट वहां पर v अननेसेसरी फंस रहा है। V को हटाने के लिए मैं एंगुलर मोमेंटम वाले टेक्निक का यूज करता हूं। रीजन, क्योंकि यहां पर मुझे हर जगह एन एच दिखाई दे रहा है, तो लेट मी यूज, मैं बोल सकता हूं sir N H divide by M R is equals to V. ये एक रिलेशन मुझे पता चला। यहां पर v कहीं भी नहीं है तो उस ऊपर वाली रिलेशन में v को जो है रिमूव करता हूं। मैं इस वाली इक्वेशन की बात कर रहा हूं आपके लिए। अगर यहां पर मैं v को रिमूव करूंगा तो m एंड आगे दिखाई दे रहा है n square H square divide by M square R square is equals to K R square. ठीक है बच्चों, एक एम से एक एम कट गया, आर उधर गया, N square H square divide by M is equals to उधर जाके जो है K into R to the power four बन गया ये। ठीक है, अब मुझे एम के की फॉर्म में लाना था ये, तो एक बार जरा चेक कर लेते हैं किसी स्टेप के अंदर जो है कुछ चीज स्क्वायर में तो गलती नहीं हुई। ठीक है, एन स्क्वायर एच स्क्वायर यहाँ पर जो है यही लिखा हुआ है, के आर स्क्वायर के यहाँ पर आ जाएगा, आर स्क्वायर मल्टीप्लाई होगा तो are to the power four बन जाएगा। ऐसा करने से तो बिल्कुल सही नहीं बैठ रहा है यहाँ पर, कुछ और मैनिपुलेशन लगाने की कोशिश करते हैं, होपफुली कहीं पर जो है छोटा मोटा मिस्टेक हुआ होगा, तो प्लीज़ एक बार जो इसको चेक करो तुम लोग भी यहाँ पे। ठीक है, मैं और क्या कर सकता हूँ यहाँ पे। ठीक है, क्या मैं डायरेक्टली एम वी को रिमूव करने की कोशिश करूँ? Let me try this only. ठीक है, हो सकता है कि यहाँ पर जो है कुछ चीज़ लिखते वक्त जो है कुछ फॉल्ट हो गई हो, तो what I am doing is कि यहाँ पर डायरेक्ट एम वी को सब्स्टिट्यूट करता हूँ। ठीक है, इस वाले रिलेशन के अंदर मैंने बोला कि सर ये हो गया आपका M square V square is equals to M K R square. ठीक है, अब यहां पर मैं एम स्क्वायर वी स्क्वायर को अगर सब्स्टिट्यूट करना चाहूंगा तो ये तो फिर से वही बनता हुआ दिखाई दे रहा है। सोचो यार किस स्टेप पे जाके जो है इसके अंदर प्रॉब्लम हो रही है, तो किसी स्टेप के अंदर जो है मुझे यहाँ पर देखना पड़ेगा कि क्या चीज़ जो है मिस हुई है। मैं एम वी की वैल्यू जो है यहाँ से अगर उठा लेता हूँ कि sir M V is equals to root of M K R square, ठीक है, एंड फिर इस स्टेप के अंदर पुट करता हूँ यहाँ पर, तो अब लग रहा है मुझे कि कुछ ठीक हो सकता है। N H is equals to M V पता है हमें, रूट एम के, अच्छा आर स्क्वायर ही तो दे रखा है यार, राहुल सर क्या कर रहे हो आप, ठीक है, आप आर निकालने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पर जो है आर जो है आपका डायरेक्टली निकल के आ जाता है यहाँ पर, और एम वी की जो वैल्यू है आपने यहाँ से पुट करी, तो देख लो यार, ठीक है, ज़बरदस्ती का जो है हम उसे बनाने की कोशिश कर रहे थे। N H is equals to M V की वैल्यू डाली और एक आर ऑलरेडी पीछे लिखा हुआ है, तो ये रिजल्ट तो ऑलरेडी आ चुका था सर, ठीक है, आप ज़बरदस्ती उसे जो है आर निकालने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं थी। ऑप्शन ए इस तरह से हमारा मैच कर जाता है, ठीक है। ऑप्शन बी चेक करना बहुत ईजी हो जाएगा क्योंकि हमें मालूम है कि इस रिलेशन को हम चेक कर सकते हैं यहाँ पर। इसी रिलेशन के हेल्प से मैंने यहाँ पर ऐसा बनाने की कोशिश करी कि sir V square is equals to K upon M times of R square. जरा मल्टीप्लाई करके देखते हैं के अपॉन एम, इससे क्या रिजल्ट निकल के आता है। Sir N H as it is लिखा हुआ है, अगर के बाय एम मल्टीप्लाई हुआ तो हम यहां पर कह सकते हैं कि सर इसी रिजल्ट के अंदर यहाँ पर जो है ये रहा रिजल्ट, इसको कंपेयर करना है हमें यहाँ पे। तो सर रूट के अंदर जब वो जाएगा तो के स्क्वायर एम स्क्वायर और एम इंटू के ऑलरेडी लिखा हुआ है। सर ये कैंसिल हुआ, इससे आपका result N H root of K divide by M cube ये बन जाता है। तो होपफुली आपको दिख गया होगा कि कैसे बी आंसर यहाँ पे निकल के आया। तो इस तरह से आप बी को चेक कर सकते थे। लास्टली सी और डी ऑप्शन भी हमें चेक करना भी बाकी है। अब देखो यहाँ पर इसने एंगुलर मोमेंटम को एज इट इज छोड़ दिया, तो मैं इसे कन्वर्ट नहीं करता हूँ, एम वी आर का इस्तेमाल करता हूँ एंड यहाँ पर रूट के बाय एम हमें दिख रहा है, एल और एम आर स्क्वायर का मुझे यूज करना है, ठीक है, कर लेता हूँ यहाँ पर यूज, वी को हटा देना है, ठीक है। तो मैं जो है ट्राई करता हूँ कि सर इसको एंगुलर मोमेंटम जो है इसको इसी ऑप्शन से जो है आगे बढ़ता हूँ एंड कन्वर्ट करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो मुझे मालूम है कि फर्स्ट ऑप्शन में मेरा आ चुका है R square is equals to N H, ठीक है, एंड डिनोमिनेटर में लिखा हुआ है रूट ऑफ एम के, ठीक है। तो इसको अगर मैं इस्तेमाल यहां पर करूंगा तो मैं कह सकता हूं R square is equals to this is L root of M K. आप देखो कैसे कन्वर्ट करना है, L upon M R square करना है, तो रूट एम के को इधर ले जाता हूं, एल अपॉन आर स्क्वायर ऐसे लिख देता हूं, एम से मल्टीप्लाई करूंगा तो यहां पर एम रूट के अंदर जब जाएगा तो एम स्क्वायर बन के जाएगा। तो मेरा आंसर आ रहा है L upon M R square is equals to K by M. Hopefully यही आंसर ऑप्शन सी में दे रखा है, बिल्कुल सही बच्चों, इस तरह से सी ऑप्शन सही हो जाता है आपका। लास्ट ऑप्शन देखते हैं, ठीक है, ये सिली मिस्टेक हो सकता था कि बच्चे डी आंसर को टिक कर दें, बट लेट अस सी कि डी ऑप्शन के अंदर क्या बोला गया था। डी ऑप्शन में आपका टोटल एनर्जी की बात की गई थी। जरा देखते हैं टोटल एनर्जी आप कैसे लिख सकते हैं। टोटल एनर्जी लिखने के लिए आप काइनेटिक एनर्जी भी यूज करेंगे प्लस पोटेंशियल एनर्जी भी आप यूज करेंगे। क्या कुछ पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला लिखा हुआ है इसने? हाँ जी, पोटेंशियल एनर्जी लिखी हुई है हाफ के आर स्क्वायर। तो कुछ करना नहीं था यहाँ पर, बस डेटा को यहाँ पर पुट करना है एंड देखना है कि हमारा फाइनल आंसर आ पाता है क्या, ठीक है। अगर आप देखते हो फाइनल आंसर जो है आपको N H by two root K by M, root K by K M इसको आपको इधर यहाँ पर दिख रहा है, but we know that sir यहाँ से रिप्लेस कर सकते हैं सर के आर के आर स्क्वायर, देख रहे हो, K R square is equals to M V square, so K R square is equals to M V square. तो यहाँ पर अगर के आर स्क्वायर की जगह एम वी स्क्वायर पुट किया तो ये एम वी स्क्वायर टोटल अपना बन जाता है यहाँ पे। एंड फाइनल वैल्यू चेक करते हैं, सर वी स्क्वायर की वैल्यू डाल दो, ये रही वी स्क्वायर की वैल्यू जो है N H root of K by M cube, I hope यही लिखा होगा वहां पे, ठीक है। अब आप जो है इसमें से एम को बाहर ले आएंगे तो आपकी फाइनल एनर्जी का आंसर जो है N H divide by root of K by M ये निकल के आ जाता है। सो आपको दिखाई दे रहा है कि सर उसने टू एक्स्ट्रा दे रखा है ऑप्शन के अंदर, इतनी सी मिस्टेक थी, that is why option two is, option D is wrong. A B C इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगर मैं आपको बात बताऊं तो यार देखो, कहने में तो इसमें बहुत सारी चीजें जो हैं यूज की गई हैं, बट कहने में कह सकते हैं मॉडर्न फिजिक्स का क्वेश्चन है, बट बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड, सिर्फ आपको फॉर्मूले को जो है कंपेयर करना था, इस प्रकार से ये क्वेश्चन था। Let's move to the next problem. Six problem को देखते हैं बच्चों क्या पूछा गया है यहाँ पर। ये एक अच्छा प्रॉब्लम था यहाँ पर। ऐसे प्रॉब्लम्स जो है ना बिल्कुल कभी कभार ऐसा हो जाता है, JEE Advanced जो है जब हम देखते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं कि पूछा क्या है। आइए ट्राई करते हैं, देखते हैं किस तरह से प्रॉब्लम को सॉल्व करना है। यहाँ पर पहले मैं आपको इसका करेक्ट आंसर बता देता हूँ। सिक्स प्रॉब्लम का बच्चों correct answer option A, option C and option D था। देखो भाई क्या कहा गया है, two uniform strings of mass per length mu and four mu. तो आपको दिख रही है यहाँ पर जो ये स्ट्रिंग पतली स्ट्रिंग है पहली वाली, एंड जो सेकंड स्ट्रिंग आपको दिखाई दे रही है, आई होप आपको पता चल रहा होगा, थोड़ी मोटी स्ट्रिंग यहाँ पर दे रखी है, तो ये आपकी मोटी स्ट्रिंग है यहाँ पे, ठीक है। बोला गया था कि यहाँ पर जो आपकी पहली स्ट्रिंग है उसका mu is the mass per length and दूसरी का four mu. L and 2L are the lengths respectively are joined at point O and tied at two fixed points P and Q. P and Q पे अगर फिक्स कर रखा है तो इस कहानी में नोड एंटी नोड की बात की गई है। फिक्स्ड पॉइंट्स पे हमें ध्यान रखना है कि सर फिक्स्ड पॉइंट का मतलब तो नोड ही होता है। नोड का मतलब होता है जो पॉइंट्स फिक्स्ड हैं, एंड एंटी नोड का जो पोजीशन है मतलब वो वेरी कर सकता है, ठीक है। तो ये नोड्स दे रखी है। Strings are under uniform tension T. If we define the frequency, this uniform tension है पूरी रोप में, इस तरह से फ्रीक्वेंसी को डिफाइन किया है। Which of the following statements is are correct? Options देखते हैं, ऐसे क्वेश्चंस ऑप्शन से ही ट्राई किए जाते हैं। With the node at O, the minimum frequency of vibration of the composite string is this. Okay. Then, uh, आगे जो पूछा है विद एन एंटी नोड, बाद में देखते हैं anti node. When the composite string vibrates at the minimum frequency with a node at O, it has 6 nodes including the end nodes. Okay. And last में एंटी नोड बोला है। तो पहले नोड का एनालिसिस कर लेते हैं बच्चों। नोड का मतलब क्या होता है, ध्यान से देखना। अगर आपकी इस तरह से वेव बनती है एंड जब ये वाइब्रेट करेगी तो ये ऐसे नीचे जाएगी, तो ये पॉइंट्स आपके नोड्स बनते हैं, वी नो अबाउट दैट। सबसे पहले यहां पर चेक कर लेते हैं कि भाई ये इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी रहने वाली है, ठीक है। यहां पर जो है पहली चीज कि सर मैं उसको एफ नॉट लिख रहा हूं बच्चों, one by two L is the length and T by mu, ठीक है, टी बाई म्यू दे रखा है, ये एफ नॉट की वैल्यू फर्स्ट के अंदर है, ठीक है। नेक्स्ट के लिए जो है हम वैल्यू चेक करते हैं यहाँ पर कि कितनी आएगी। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी नेक्स्ट की चेक कर रहे हैं सबसे पहले, तो ये इसकी जो है फंडामेंटल है, ठीक है, फ्रीक्वेंसी वी नॉट, तो ये एफ नॉट वैल्यू निकल के आ गई for the first one. Second के लिए अगर मैं देखता हूँ एफ डैश की वैल्यू, तो वो आ जाएगी आपकी वन अपॉन, अब length twice of twice L हो जाएगी, तो four L and T by four mu. अगर आप इसे सॉल्व करेंगे तो टू बाहर आ जाएगा और ये नीचे एट बन जाएगा। यहाँ पर तो टू था, तो आपको साफ साफ देखने को मिल रहा है कि सर इसकी value F naught by four हो जाएगी।
ये चीज सबसे पहले अपने को समझनी थी कि ये एफ नॉट है वो एफ नॉट बाय फोर है। आगे देखते हैं, with a node at O, अगर ओ पे अगर नोड है, minimum frequency of vibration of the composite string is V naught, means F naught. Correct है ये बिल्कुल। रीजन आप ये चीज ध्यान रखना, जब भी अगर एक स्ट्रिंग जिसके अंदर आगे का पार्ट अटैच्ड है और ये वाइब्रेट कर रही है तो फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम रहेगी। क्यों? ये चीज हमें बहुत अच्छे से समझनी है बेटा कि ये जब वाइब्रेशंस कर रही है तो किसी सोर्स ने यहां पर वाइब्रेशंस प्रोड्यूस करे होंगे एंड उस सोर्स की जो फ्रीक्वेंसी रही होगी वही फ्रीक्वेंसी दोनों स्ट्रिंग्स के अंदर ट्रांसफर होती है। तो ये ध्यान रखना है, frequency is the property of source, it is not the property of the medium. तो अगर हमें ये पता था तो हम कह सकते हैं कि सर देखो इसके अंदर फ्रीक्वेंसी के जो मल्टीपल्स आ सकते हैं F naught, two F naught, three F naught, इस तरह से बढ़ते रहेंगे। यहां पर क्या हो सकता है, आप बोलेंगे sir F naught by four, then two F naught by four, three F naught by four, four F naught by four, तो यही तो बच्चों एफ नॉट होता है। तो ये एफ नॉट और ये एफ नॉट मैच कर गया यहाँ पे, तो आप कह सकते हैं यहाँ पर with a node at O, अगर ओ पे नोड है, the minimum frequency of vibration of the composite string is F naught. Two F naught भी इसका आंसर हो सकता है अगर नेक्स्ट पूछी जाती तो, पर मिनिमम कहाँ है, इसलिए हम ए ऑप्शन को मार के आगे बढ़ेंगे। आगे देखते हैं, when the composite string vibrates at the minimum frequency with a node at O, it has six nodes including the end nodes. तो इसने बोला कि सिक्स नोड्स होंगे टोटल। कैसे चेक कर सकते हैं? देखो भाई, अगर हम कहते हैं कि यहां पर फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी पे कोई चीज वाइब्रेट कर रही है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का मतलब सिर्फ यहां से लेके यहां तक आपको ड्रॉ करना है, समझ रहे हो बात को? तो आप बोलेंगे अगर यहां पर एफ नॉट है, फंडामेंटल है, तो यहां पर फोर्थ वाली आ रही है, ठीक है। तो अगर फोर्थ वाली जो है हम ड्रॉ करते हैं तो देखो किस तरह से इसका पिक्चर हम ड्रॉ कर सकते हैं। सर पहले आपका जो है पॉइंट पी आपने शो किया, पी से लेके ओ तक, फिर ये आगे क्यू वाला पॉइंट आपका मार्क्ड है। आपको पहले वेव ऐसी दिखाई देगी यहाँ पे, ठीक है, और ये ऊपर नीचे ऐसे ऑसिलेट कर रही है। मैं नेक्स्ट वाला बना के दिखाता हूं यहां पर कि नेक्स्ट वाला कैसा दिखाई देगा आपको। तो जो नेक्स्ट वाला आपको दिखाई देगा उसे बनाने से पहले ये मैंने ठीक कर लिया। अब नेक्स्ट वाले में आपको जो है फोर्थ आप फ्रीक्वेंसी पहुंच चुके हैं, four F naught by four पे। तो आप बोलोगे यहां पर कि सर वो इस तरह से आपको दिखाई देगा, ठीक है।
आई होप बात समझ में आई होगी ऐसा क्यों बना रहा है, मैं, मैंने क्यों बनाया है ऐसा। आप जब कहते हैं कि जब फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में कोई चीज़ ऑसिलेट करती है तो उसके अंदर जो है इस तरह से आपको दिखाई देता है, ठीक है। जब हम सेकंड पे जाते हैं फ्रीक्वेंसी पे तो आप कहते हैं कि सर एक पूरा लूप बन जाता है इस तरह से, ठीक है। थर्ड पे जब जाते हैं आप तो ऐसा कंप्लीट हो जाता है, एंड फोर्थ पे जब आप जाते हैं तो कंप्लीट दो इस तरह से आपकी वेव्स यहाँ पर बन के रेडी हो जाती है। तो ये एक वेव यहाँ कंप्लीट हुई और दूसरी वेव यहाँ कंप्लीट हुई। तो इस तरह से जो है मैंने यहाँ पर ड्रॉ किया। अब आप चेक करेंगे, काउंट करेंगे तो one two three four five six and nodes को काउंट करते हुए बोल रहे हैं तो सिक्स नोड्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है। I hope you are able to see that how is the answer is option C. आपकी जो है यहाँ पर सिक्स नोड्स बन जाती है, ठीक है, मिनिमम फ्रीक्वेंसी पे। अगर इससे ऊपर वाली कॉमन फ्रीक्वेंसी जाएंगे तो आंसर और बढ़ेगा, डबल हो जाएगा इनफैक्ट, ठीक है। आगे देखिए, no vibrational mode with an antinode at A is possible for the composite string. हमें चेक करना है कि एंटीनोड होता तो क्या होता। With an antinode at O the minimum frequency of vibration of the composite string is two F naught. तो यार ये तो दोनों एक दूसरे के कॉन्ट्राडिक्टरी हैं, अगर एक सही होगा तो दूसरा सही नहीं होगा, चेक कर लेते हैं। अगर हम यहाँ पर एंटीनोड मान के कैलकुलेशंस करते हैं तो एंटीनोड सिनेरियो में देखो क्या होता है। आप बोलोगे सबसे पहली बात तो सर यहां पर आप फ्रीक्वेंसी इस तरह से देते हैं जब नोड्स बन रहे होते हैं, तो अगर एंटी नोड्स बन रहे होते हैं तो आपको पता होता है कि यार sir frequency N V by four L इस तरह से दी जाती है, और ये ऑड होते हैं सारे के सारे, ठीक है। तो इसको भी जो है मैं टू एन प्लस वन लिख देता हूं यहां पर। तो आप बोलेंगे सर ये जो है आप इस तरह से देते हैं two N minus one V by four L. तो आपकी जो एफ नॉट है सबसे पहले वाली वो कितनी निकल के आएगी, जब एन की वैल्यू जो है आपने यहाँ पर वन डाली तो आपकी निकल के आएगी V by four L. Next आपकी जो है three V by four L. इसके बाद जो है आप देखेंगे कि ये जो है अगर मैं इसको लिखना चाहूँ तो ये three times of F naught हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट चेक करेंगे आप एफ टू तो five V by four L हो जाएगा ये। आप देखेंगे तो ये फाइव एफ नॉट हो जाएगा, ये आपका एफ नॉट था। ये आपने पहले वाले के लिए चेक किया। What about the next one, next one को जरा चेक करते हैं, ठीक है। वी बच्चा यहाँ पर वेलोसिटी है, आई होप आपको पता होगा। अब देखना यहाँ पर क्या हो जाता है, जब हम सेकंड वाले के लिए चेक करेंगे तो वहां पर सेम फॉर्मूला लगेगा, बट आपको मालूम है that T by mu is the velocity, T by four mu है रूट में, तो वो we by two बन जाएगा बच्चों। समझ रहे हो ना कैसे लिखा मैंने ये, देखना भाई। पहले वाले में वेलोसिटी कितनी, टी बाय म्यू, दूसरे में कितनी, टी बाय फोर म्यू। तो ये पहले वाले की हाफ है वेलोसिटी, तो that is why V by two मैंने यहाँ पे डाल दिया, ठीक है। Then four L, four L तो हम लिखते हैं जब एंटी नोड्स बन रहे होते हैं, पर लेंथ भी डबल हो गई है तो ये कितना हो जाएगा, एट एल।
अगर मैं देखता हूं two n minus one v by sixteen L ये बनता है। अगर मैं सबसे पहले एफ नॉट की वैल्यू निकालता हूं तो वो बनेगी मेरी वी बाय सिक्सटीन एल। अगर मैं कंपेयर करूंगा तो आपको दिखेगा सर ये जो है एफ नॉट बाय फोर निकल के आ जाता है यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं चेक करता हूं एफ वन की वैल्यू तो आपको मालूम है थ्री टाइम्स हो जाएगा, वो three F naught by four बन जाएगा। एफ टू की वैल्यू अगर आप चेक करोगे तो five F naught by four बन जाएगा। इस तरह से अगर आप इस सीरीज को कंटिन्यूसली चेक करते जाओगे तो आप पाओगे कि ये और ये कभी मैच करेंगे ही नहीं। Seven F naught by four, nine F naught by four, ये कभी भी आपका इस फॉर्म में, इंटीजर फॉर्म में आ ही नहीं पाएगा। सो दैट इज वाई आप कह सकते हैं कि सर ये मैच कर ही नहीं रहे हैं, एंड ये मैच अगर नहीं कर रहे हैं, कोई कॉमन फ्रीक्वेंसी हमें नहीं मिल रही है, दोनों फ्रीक्वेंसी सेम होनी पड़ेगी, frequency is the property of source, तो हम कहेंगे no vibrational mode with an antinode at O is possible for the composite string. So that is why D is the correct answer. Obviously अगर डी करेक्ट है तो आपका ऑप्शन बी गलत हो जाता है। अच्छा क्वेश्चन था, बहुत बढ़िया एडवांस के लिए प्रॉब्लम दी थी यहाँ पर। Let's move to the next problem, seventh problem देखते हैं। मुझे ये प्रॉब्लम भी बड़ी अच्छी लगी, बट, बट मैं कहूँगा कि ये बच्चे इजीली कर सकते हैं अगर आपने क्लास में ऐसे क्वेश्चंस प्रैक्टिस किए हो तो। ऐसे जनरली क्वेश्चंस हम क्लास में करते ही हैं ये वाले, ठीक है। देखते हैं, पहले मैं बता देता हूं आपको कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। बच्चों इसका जो करेक्ट आंसर था इस क्वेश्चन का वो ऑप्शन ए एंड बी था। क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस से पूछा गया था ये प्रॉब्लम, तो क्लास ट्वेल्थ के अंदर आप ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स पढ़ते हैं, वहां से जो है ये पूरा प्रॉब्लम था। क्लास ट्वेल्थ जियोमेट्रिकल ऑप्टिक्स। इस क्वेश्चन को जो है मैं मॉडरेट कैटेगरी के अंदर ही रखूंगा, ठीक है। मॉडरेट और स्लैश इजी भी कह सकते हैं, बहुत ज्यादा टफ नहीं था। लेट अस अंडरस्टैंड होगा क्या यहाँ पर। ग्लास बीकर है, बोला गया है सॉलिड प्लानो कॉन्वेक्स बेस है जिसका ऑफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.6। तो यहां पर जो है इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें बोल रखा था कि ये 1.6 है। आगे देखिए, as shown in the figure the radius of curvature of the convex surface is 9 centimeter. तो कॉन्वेक्स सरफेस की जो रेडियस ऑफ कर्वेचर है जो हमें यूज करनी है आगे, R1 that is equals to 9। हमें दिख रहा है कॉन्वेक्स सरफेस की जो दूसरी रेडियस है वो तो इनफाइनाइट हो जाती है बच्चों यहाँ पे। आगे देखते हैं, while the planar surface STU, यहां पर ये प्लेनर सरफेस दिखा रखी है, okay, STU acts as a mirror. तो बच्चों यहां पर मिरर लगा हुआ है नीचे, ये मान के हम चलेंगे। Combination of lens and mirror, अगर आपको याद है तो वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट का जो फॉर्मूला होता है that will be given as, याद करो लेंस दो बार यूज होगा रिफ्रैक्शन में, मिरर एक बार यूज होगा, तो one upon F M minus two upon F L, इस तरह से फॉर्मूला दिया जाता है। आगे देखते हैं, this beaker is filled with liquid of refractive index N, यहां पर रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन का जो है लिक्विड भर दिया गया। आगे देखो क्यूपीआर आपको दिख रहा है यहां पर, if the image of the point object O at a height of H, तो ये ऑब्जेक्ट जो है हाइट एच पे रखा हुआ है, कहा गया है कि इसकी image is formed on to itself, अगर इमेज अपनी ही जगह बन जाए ये कैसे पॉसिबल है? कॉन्केव मिरर के अगर आप रेडियस ऑफ कर्वेचर पर रखते हो ट्वाइस ऑफ फोकल लेंथ पे, तो आपकी इमेज सेम पोजीशन पे बन जाती है, आपको ये पता है, ठीक है। Which of the following options is are correct? तो बेसिकली पता चल गया कि सर ये जो है इस कहानी में टू एफ की तरह बिहेव कर रहा है, ठीक है। चलिए डेटा यहाँ पर डालते हैं, आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। तो आप बोलेंगे सर पहले कॉम्बिनेशन ऑफ लेंसेज का जो है इक्विवेलेंट आप निकाल लीजिए। आपको दिख रहे हैं यहाँ पर दो लेंसेज हैं, तो पहला लेंस जो था वो ऐसा है एंड इसके ऊपर जो है दूसरा लेंस ऐसे रखा हुआ है, ठीक है। मैं बोलता हूं कि इसकी फोकल लेंथ जो है एफ वन है, इसकी फोकल लेंथ एफ टू है। एफ वन एफ टू की इंडिविजुअल वैल्यू निकाल लेते हैं। One upon F one is equal to mu relative minus one. Mu relative में आपकी वैल्यू एन रहेगी वहां पर, N minus one, one by R one, ठीक है, one by infinite minus one by R two, ठीक है। तो आप बोलेंगे सर यहां पर जो है ये माइनस वन बाय नाइन हो जाती है। नीचे वाले डायरेक्शन में in the direction of light ray radius of curvature will be positive, ठीक है। तो यहां से वन बाय एफ वन की वैल्यू निकल के आती है sir one minus N divide by nine, ठीक है। सिमिलरली एफ टू की वैल्यू चेक कर लेते हैं बच्चों। एफ टू के लिए मैं यहां पर कैलकुलेशंस कर रहा हूं आप लोग के सामने। One upon F two is equals to, again same बात बोलेंगे, mu relative minus one, I think इसका वन पॉइंट सिक्स दे रखा था, वन पॉइंट सिक्स माइनस वन करेंगे तो आपका जो है पॉइंट सिक्स बन जाता है, and one upon nine minus one upon infinity. तो ये वन अपॉन एफ टू की वैल्यू बच्चों आपकी निकल के आई पॉइंट सिक्स डिवाइड बाय नाइन, ठीक है। अब मैंने अभी अभी आपको बताया था कि one upon F L focal length of the lens system यहां पर कैसे निकल के आएगा, दोनों लेंसेज के कॉम्बिनेशन को आप ऐड कर देंगे तो आपका वन अपॉन एफ एल निकल के आ जाएगा। आपके सामने यहीं पर ही कर रहे हैं, one upon F L is equals to one upon F one plus one upon F two. तो यहाँ से वन अपॉन एफ एल की जो वैल्यू बच्चों निकल के आ जा रही है, दोनों को अगर मैं ऐड करता हूँ यहाँ पर तो आप देखिए डिनोमिनेटर में नाइन रह जाता है, वन एंड देन पॉइंट सिक्स, तो वो वन पॉइंट सिक्स माइनस एन, देखो कितना अच्छा हो गया, जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था वही आंसर वन पॉइंट सिक्स बन गया यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं। देखते हैं अब इसका कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इसको ओरिजिनल इक्वेशन में यहाँ पर डालते हैं। वन अपॉन एफ इक्विवेलेंट कितना आना चाहिए, एफ इक्विवेलेंट की वैल्यू आपकी आनी चाहिए एच बाई टू के बराबर, ठीक है, नेगेटिव साइड में, ठीक है। तो आपने बोला कि sir minus two by H, H by two डाला ना नेगेटिव साइन के साथ, one upon F M focal length of the mirror is infinite minus two upon F L की वैल्यू दिख रही है बच्चों, एफ एल की वैल्यू आपने पीछे यहाँ पे निकाली हुई है, एफ एल की value one point six minus N into nine है, वन पॉइंट सिक्स minus n divide by nine. ये पूरा टर्म तो चला गया, minus two minus two cancel हुए, one by h is equals to twice of one point six minus n divide, अच्छा मिस्टेक होने वाली थी, टू तो कट गया ना बच्चों, टू तो कट चुका है आपका। अगर टू आपका कट चुका है तो यहाँ लिखने की जरूरत नहीं है आपको, आप बोलेंगे सर डिवाइड बाय नाइन ही है सिर्फ वहां पे, सिली मिस्टेक। इस प्रकार से आपका रिलेशन बनता है। अब आपको ऑप्शन से चेक करना है, देखते हैं यार कि डेटा डालने पे कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, ठीक है। मैं क्या करता हूं, थोड़ा सिंप्लीफाई करने के लिए जो है इसको h के टर्म्स में लिख लेता हूं। Sir h can be said as nine times of one point six minus n, ठीक है। अब देखो ऑप्शन वन से चालू करते हैं, मैं इसको ये चीज पुट नहीं करते हुए h put करता हूं, that will be little bit simple. तो अगर मैं ऐसा पुट करूंगा यहां पर तो आपको दिख जाएगा कि कैसे निकलेगा ये। सर थोड़ा सा जो मॉडिफाई करने की हम बात कर रहे हैं वो करके देख लेते हैं। That sir वहां से पता चला that nine by h is equals to one point six minus n, n is equals to one point six minus nine by h. सबसे पहले h की वैल्यू 50 सेंटीमीटर डालते हैं, ठीक है। ये भी सेंटीमीटर में, ये भी 50, ये भी सेंटीमीटर है। नाइन अपॉन फिफ्टी करेंगे तो वो आपका जो है पॉइंट वन एट बनेगा। One point six minus point one eight करोगे तो वो वन पॉइंट फोर टू बनेगा, मैच कर रहा है, ठीक है। So that is how option one is correct. Option A जो है आपका यहाँ पर मैच कर गया था, तो यहाँ पर अगर ऑप्शन ए आपका मैच कर गया है तो इसको टिक करके हम आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है, कि सर ऑप्शन ए मैच कर गया। नेक्स्ट, अगर मैं h की वैल्यू 36 डालता हूँ, h की वैल्यू में 36 लिखते हैं, nine by thirty six point two five, one point six minus point two five is one point three five, one point three five sir match कर गया। नेक्स्ट चेक करो, अगर मैं h की वैल्यू 65 डालता हूँ, h की वैल्यू 65, नाइन बाई सिक्सटी फाइव, थोड़ी गंदी कैलकुलेशन उन्होंने हमसे करवा दी, ठीक है, चेक कर लेते हैं sir. n is equals to one point six minus nine by sixty five. अगर यहाँ चेक करने के लिए आप बैठोगे तो आपको थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा। तो सर सॉल्व करने के लिए जो है अप्रॉक्सीमेशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत एक्यूट डेसिमल प्लेसेस तक, प्लेसेस तक जो है इन्होंने कैलकुलेट कर रखा है। देखते हैं, तो सर ये जो है सेवन टाइम्स ट्वेंटी बना, सेवन पॉइंट टू टू लिखा हुआ है, ठीक है, या फिर आप इसे क्रॉस मल्टीप्लाई करके भी चेक कर सकते थे, बट मैंने ऐसे कर लिया। One upon seven point two two, one upon seven point two two, इसे चेक करना आप, ठीक है। तो यहां पर जब आप कैलकुलेशंस चेक करते हैं तो आपको दिखाई देता है कि सर ये मैच नहीं करेगा एग्जैक्टली, ये 1.45 से थोड़ा सा कम या थोड़ा सा ज्यादा आएगा, ठीक है। सिमिलरली जब आप h is equals to eighty five डालेंगे यहाँ पर नाइन अपॉन एटी फाइव, ये एग्जैक्टली 1.48 मैच नहीं करेगा। सिर्फ इक्वेशन में डेटा डालना है, पर देखो मैं आपको ये इसलिए बोल रहा हूँ थोड़ा सा ज्यादा कैलकुलेटिव था यहाँ पे, तो सी एंड डी ऑप्शन को चेक करने में आपको थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम लगेगा, ठीक है। तो यार इस प्रकार से जो है मैंने आपको सेक्शन 2 के सारे सॉल्यूशंस बताए।
होपफुली पेपर जो है इसमें कुछ क्वेश्चंस आप कर पाए होंगे, कुछ क्वेश्चंस इसमें आपको डाउट था, आप देखें और यहाँ पर जरूर समझें। सेक्शन थ्री इसके बाद हम लोग अभी सॉल्व करेंगे।